कि यहां sprawdetten सामने फेलाएं तंडा शन को बनाख साइड में अब मैं अब अपने पेृग को शेयर का पूरा निचे काबाद जमीन से तच हो रहा है क्या मैं चे कर लेए जिनके पेर स्वस्थ है तो एक बार रीपिल स ब है निचे का बाद उटउ मैं तकलीम किसका ऊपर रहेगा क्राब तंचे रहेगा थीचakah है तो पेरों में किसी भी कि तरह की तकलिक वह चाहा है टकल जबे दर्ट पंजो बेडर कि टेंकल में अगल मोदार कालों में अए ली यह पन road तरह के लिट5000 अहीं हैं तोनों आग पीछे एडिकेबल उठना है यस दीर नीचे एक बार और इंहेल करते हुए आग एक्जेल करते हुए डाउं यस डेडी अप आग एक बार और लिजेलास्ट इसमें आतों का दर्द भी तूर होता है क्योंकि आतों पर बहुत प्रेशर आता है यस हाप अब एक शंता के अनुसार दो दिर दिर नीचे रिलाक्स स्वास मन्द और शान विस्त्राम की मुद्रादे के आराम से विस्त्राम कर दिए अब पेरों की नेक्स्ट एक्सरसाइज पेरों में कहीं भी दार्द हो ब्लड सर्कुलेशन अच्छा नहीं हो रहा हो तो थपकी जिगिस साब होते हैं इसको जैसे राइट पेर फोल्ड करें लेट को इससे रखें पंचे वह दार दे तो इससे वारी इस तरह एडिम में है तो एडिम पर नोट से मारों इस तरह आप जब की जिगिस साब होते हैं और एडि में दार दो तो एडि को एसे उपर पेर को पकेड़ी और एडि को इससे नचे ही दाएं बाएं पूरी एडि कवर करिया इस तरह आप दूसरे पेर से यस इसे ब्लड सर्कुलेशन बहुत अच्छा बता है दोनों आदि उप्रियो कर सकते हों अब पेर को पकड़िये और एडि को इस तरह प्रचें सम उपर अब इस सिक्रा में आगे बढ़ रहे हैं पेरू के उपर धपकी उपर से नीचे नीचे से उपर पाज रहा हूं अब यह आपको बहुत अच्छा लगए अब आप सो उटके चलें करना तो आपको अच्छा लगए अट्राइब करते हैं लेकिन लगा अच्छे से अब साइड में यह दरस भोता है यह यह भी लगा सकते हैं प्रद़ यह विद्ध होते हैं अगर अगर इसा नहीं जमता है तो पेरों पैसे फॉल्ड करिए आप फिर इस तरह पीछे यह जो कप मस्सल्स है ना इसको कवर करिए कफ मसल्स को कफ मसल्स करिए यह तो मुठी बन करिए यह से देखो आप इसे इसे भी आराम से कर सकते हैं पुरे पेर को कवर कर सकते हो एड़ी से लगागे दिरे दिरे जैसा आपसे जम्मे वैसा अब आप देखें उटके चलिए कैसा लगता है एक बार ट्रे करिए करो अलका लग रहा ना अच्छा लग रहा चालो पड़िया पेरों में ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होता और पेर तुरंद अलके होते हैं इससे और आपने अनुपव किया यह प्रियोग करने के बाद आप सबको अच्छा लगा किसी को बहुत अच्छा लगा जैसे जैसे हम अभ्यास में आगे बढ़ेंगे वैसे वैसे इसे ना होता है तो पेरों के लिए यह अच्छी एक्सरस है है अब आपको नेक्स एक्सरस कराओ पेरों के लिए लेफ्ट पेर को फोल्ड करें एडी बाहर निकालें लेफ्ट हाथ भूटने अपार राइट से पंज्या पकड़िए अब एडी को एंकिल से टुच करेंगे राइ आट नो दस और बास अब दूज्या पेर से पंज्या बना लेजिए यस वन तू थी फोर फाइव सिक्स सेवर एट नाइट टेंगे साम पान अब अगली एक्सरसाइज पुना लेट पेर को राइट पेर की थाइप पे रखें और अभी पेर को निचे जाने दीजिए इस तरह अरांग से बिल्कुल जवर्दस्ति नहीं करना है जितना जाये उतना क्योंकि स्टिप्नेस बहुत है सब जंग लगा हुआ है ना भी ओलिंग करना पड़ेगा इस चलिए स्टॉप अब आप जिस तरफ बच्चे को हम सीने से लगाते हैं गुट्णे को सीने से लगाओ और निचे छोड़ दो इस तरह इतना जाता उतना कोई बात नहीं देखा देकी ना करें धीरे धीरे रे बना धीरे सब कुछ होई माली सीन्चे सोगडा रितु आए फालो जाराम से आगे बढ़ना ची अब दूसरे बेर से राइट फॉल जाने दीजिए इस तरह अब सेने से लगा के छोड़िए संपार अब पेर को फॉल्ट करेंगे राइट लेप्ट में जितना लेजा सकते हैं अबना लेजा हैं साथ आठ नो दस अब दूसरा पेर से एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस अब वस यह पदमासन के लिए भी अच्छी तेहरी पेरों का दर्थ भी ठीक होता है प्लस पदमासन भी दिरे दिरे अच्छे सा लगता है अब लगे यह पदमासन राइट पेर फॉल्ट करेंगे अब यह आराम से लग रहा नहीं आगे बढ़े नहीं आप दिर्खोद चेक करो बहुत प्लस करने से पदमासन लगने लग जाता है तो अच्छा यह पदमासन जिनका नहीं लग रहा है तो यह अच्छी प्लस कर सकते हो विष्टी नासी का गया अगर बाग पर यानम उद्रा ये-क पतमासनल लगे हैं इसमें जुला भी जूल सकते हैं too now and जुदक़ तो यह बढू की एकसर सहज आप नमित करिए तो पेरों केहضा से छुटकारा मिलेगा